स्वागा थे आप सभी के हमारे सजीर वाइक गुरू चैनल में आने के लिए धनिवाद दोस्तों मेरा नाम है सजीर उद्दिन और आप देख रहे हैं सजीर वाइक गुरू तो चलिए कुछ नया सिख लेते हैं दोस्तों आज आपको बताऊंगा ट्वी स्टोक एक्सिल हेवे रहता है मोबिल जो रहता है उसे एक लिटर पेट्रोल में पचीस एमेल वाइल देना चाहिए लेकिन नहीं दिया है उसका कारण यह खराब हो चुकी है और भुगता है तो उसको लगाना पड़ेगा लाइनर बॉल किट बोर कर गिभी हम लगा सकते थे लेकिन बोर करने से क किमत है तो मैं नहीं लगा दूँ यह पूरा खराब हो चुकी है ब्लोक किट इसे बोर करने से से चलेगा 25 साइज मैं कर सकता हूं लेकिन नहीं करूंगा फिर यह खराब हो जाएगा तो चलो मैं बोलो किट अन्बॉक्सिंग करता हूं और आपको आप लोगों को दिखाता ह हूं इसका कीमत है 1674 रुपिया इसका कीमत है दोस्तों जेनोईन है ओरिजिनाल टीबेस कंपानी का है तो चलो फटाफट मैं इसे खारता हूं इसके अंदर क्या-क्या आता है कि प्राकेट को काट लिया मैंने अब मैं बुलो कीट को बाहर करूंगा एक क्यारी से बढ़ा हुआ है प्लास्टिक से उसके अंदर यह है दोस्तों यह है बलोक किट जैसे में यह नवे फीप टी रहता था उसी तरह रहता है यह लोहे का है यह ऐलूमीनिया मं का नहीं दोस्तों यह पूरा body lookahe का है और इसमें весь पिश्टौन डिंग गजन पिन और सरकिलिप है दोस्तों ठीक है पेकिंट टैकिंट कुछ नहिं है श्रीप पिश्टौन डिंग सेट कर रहुआ है सारकिलिप भी एक लगा हुआ है गजन पिन भी उसमें लगा है और इसमें शेटिंग आता है तो मुझे कुछ इसका टाइमिंग बगेरा कुछ भी नहीं करना पड़ेगा है किस तरह से पिश्टोन लगाएंगे वह देख लिजा अगर उल्टर पिश्टोन आप लगाएंगे आपका जो रिंग है तूड़ जाएगा कीक मानने का बात उसका जो साकिशन का छेद होता है उसमें अठक के बात तो दोस्तों मैं लाइनर बोलो किट लगाने से पहले मैं एक चीज आपको बता दाता हूं इसके जो कानेटिन रॉट है इस रॉट को मुझे क्या करना पड़ चेंज कर दूगा क्यूंकि इस वाइल चिल का कारान हावाले लेगा और भाइट ठीक से नहीं इस्टाड होगा और प्राब्लम होगा धुवा देना चालो हो जाएगा कलाच्यमवार से भुवा चल जाएगा तो चलो इस पिस्टून को मैं यह तीर चिन्नों जो है तोड़ जाएगा एक चांस पर तो मैं यह गल्थी करना नहीं चालता हूं हूं कि है आरेक संड़िक घ्थ में यह गलती मैं एक बार किया था और भुकताया Сबार बारिम तोड़ जाता था को माँ गल्दी नहीं गरूंगा दोस्तों यह रोलार बूस को भी है आपको करना पड़ेगा कैसा है तो रिंग का गुरूब मैं आपको बता देता हूं बीच में वो जो चिन्ना है बीच में आपको रखना चाहिए इस तरह से नहीं हाँ इस तरह से अब इस तरह से सिलिंडर को हम लगाएंगे तो चलो गयन पीन को हम ठोक लेते हैं और इसके जो सारकिल सारकिलिप को हम लगा देंगे बस यह सारकिलिप लग चुकी है थोड़ा लूब्रीकिन कर लेता हूं वाइल देने का बाद क्योंकि यहां कोई वाइल आने वाला नहीं है इंजिन से यह बगेर वाइल का रहता है क्योंकि यह ट्वीश्ट्रोक बाइक के दोस्तों तो इसमे अब मैं आश्ता अजधक भुस्तों ना कर दिया है और लुब्रीकन सोरे को थी आए फेलिप के लाइन वाल देने वाइल को आयाquis करें हैं तो हाथ मेरा से व Exchange हो गया इसमें ज्यादा प्राब्लम नहीं है इसका कोई घ्याम सर्प नहीं होतakah श्रिप रेडव रहुता है पुंख्छी में चेन् Guinea होता है चलो जो वाइल्चाना जिम्मी निकाल देता हूं खराफ हो जाएगा दोस्तों और इंजिन और शेयरों खतमा जाएगा जल्दी इस वाइल्चाना इस वाइल सिल का कारण जाएं तो हम यह गल्दी करना नहीं चाहता है मिरे यह थोड़ा ठीक है लेकिन मैं नहीं रख़ूँगा मैंने बोलो कि चेंज किया इस वाइल सिल को यह नया है और यह ओल्ड है दूनों ही एक ही साइज का है यह टूइस्टोग बाइक के लिए और फॉरिस्टोग बाइक के आलग होता है है तो चलो इसे मैं आईस्ता-इस्ता करके लगा देता हूं इसको अच्छा से आप लगाईए चंबर खोलने का बात अच्छा से आप अराम से लगा सकते है लेकिन इसे आप छेड़ खानी नहीं कर सकते है अगर वाइलशील गलती से भी कट जाएगा तो प्रॉब्लम हो जाएगा तो मैंने वाइलशील शेडिंग कर दिया है अब इस नाट को लगा देंगे ठीक है यह दोनों चार मुखा नाट रेता है क्रोस इस नाट को हम लगा देंगे बस हो गया तो दोस्तों मैंने हेड भी फिट कर रहा हूं इसका अंदर एक गैस किट होता है और यह हेड मैं लगा रहा हूं कलाचेंबर भी मैंने शेडिंग कर लिया है वो सब देखाने का जरूरत नहीं अगर कलाचेंबर का वीडियो आप देखना चाहते हो कि क्रेचार किस तरह से फीड करें तो हमारा चैनल पर जाइए वहां आपको मिल जाएगा एकसेल हेवी डूडि का और फूल इंजिन का भी वीडियो मैंने बना कर रखा है आप अराम से देख सकते है एकसेल हेवी डूडि का क़ी अधिस्टों का भी है फोडिस्टों का भी है तो है तक टोह नोहीं देख सकते हैं तो दोस्तों यह है हेट गानाट करें सब्सक्वां कर दद आ मोटा एंजिन वाइल बारें ययाजिए कि हमीर 55 féLE उन गाहिどう यह है मैं इक लीडर ले लिए लेकिन मैं sopram डालूंगा शाड़े 300 ml क्योंकि इस बाइक में शाड़े 300 ml ही इंजिन वाइल रहता है यहां से कि एक लीटर इंजिन वाइल है इसके अंदर तो मैं क्या करूंगा कि शाड़े 600 650 ml मैं बोतल में ही रख दूंगा उसके में पेट्टूल में डालने के लिए जब एक लीडर पेट्रूल डालेगा तो उसको में कास्टोमर को दे देंगे यह पूरा आइडिया करके देदेगा एक लीडर पेट्रूल पर 25 ml वाइल डाल देदेगा तो मैं थोड़ा अभी नया इंजिन जब बना रहा हूं तो थोड़ा टैंकी पर थोड़ा वाइल दे दे होगा तो मैंने यह टैंकी क्याप लागाने का बात अब मैं थोड़ा इसे हिलाओंगा बाइक को जैसे जखाओंगा और आसानी से कि थोड़ा पेट्रूल मिक्चार हो जाएगा इंजिन वाइल का साथ अब सब कुछ सेट कर लिया है अब दोस्तों मैं बाइक को इस्टार्ट करूंगा देखो तो दोस्तों मैंने इस्टार्ट किया और वीडियो अगर आपको अच्छा लगे है तो हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि बाइक का साथ रिलेटिव वीडियो लाते रहते हूं और दिखाते रहते हूं फिर आजी रहोंगा अगला वीडियो का साथ तो थैंको बेरी माच आल दो बेस